भारतीय बैंकों का लगभग चौदह हजार हजार करोड़ रुपए का कर्ज नहीं चुकाने वाले भगोड़े शराब कारोबारी विजय माल्या प्रत्यर्पण मामले में लंदन में आज सुनवाई से पहले कहा कि वो बैंकों का कर्ज चुकाने के लिए तैयार है। इसके लिए उसने कर्नाटक के हाईकोर्ट में अर्जी दी है। विजय माल्या ने कहा कि उसकी चौदह हजार करोड़ रुपए की संपत्ति को नीलाम करके बैंकों का पैसा चुका दिया जाए। विजय माल्या के मुताबिक वो कोर्ट का फैसला मानने के लिए तैयार है। माल्या ने कहा कि उसके खिलाफ पैसे चुराने और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप गलत हैं। विजय माल्या पर लंदन की कोर्ट आज बड़ी फैसला कर सकती है। ये फैसला बाद में किसी तारीख पर सुनाया जाएगा। विजय माल्या इसी सुनवाई के लिए लंदन के कोर्ट में पहुंचा है। न्यायाधीश एम्मा इस मामले में फैसले के लिए तारीख तय करेंगी। विजय माल्या की पिछले साल लंदन में गिरफ्तारी हुई थी, इसके बाद उसको जमानत पर छोड़ दिया गया। माल्या प्रत्यर्पण का केस लड़ रहा है। विजय माल्या पर देश के सत्रह बैंकों का करीब नौ हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का बकाया है। इसी महीने लंदन की कोर्ट ने माल्या की संपत्ति जब्त करने के आदेश दिए थे। बाद में पता चला कि लंदन में माल्या के नाम से ज्यादा संपत्ति नहीं है। उसकी अधिकतर संपत्ति उसकी मां, बेटे और पत्नी के नाम पर है। इससे पहले एसबीआई ने कहा था कि विजय माल्या से बैंकों के कंसोर्शियम ने अब तक माल्या से नौ सौ पैंसठ करोड़ रुपए की रिकवरी की है।